दोस्तों यह है Scorpio N का Z4 second base variant आज आप इसका एक बार exterior देख लिए कि आपको क्या क्या चीज़े देखने के लिए मिलती है जब बाहर से कोई इसको देखे हैं तो क्या वो बता पाएगा कि second base variant है यह यही जानेगा कि यह Scorpio N का top model है करते विडियो को स्टार्ट लेट्स सबसे पहले शुरू करते हैं इसकी रेडियेटर घ्रट से तो जो हिस्सा आपको टॉप मॉडल में क्रोम का मिलता है सिक्स वर्टिकल स्लैट और उपर वाला है सकते वह यहां पर सिल्वर का देखने के लिए मिल जाता है इसके एलावा नया ट्विन पीक लोगो दिया है उसके जस नीचे कैमरा नहीं मिलता इस वेरियंट पे हैड्लाम की बात करें तो यहां पर यह आपकी पार्किंग लाइट है यह आपका टर्न इंडिकेटर है डबल वैरल रेक्टेंगुलर यहां पर हैड्लाम सेटप मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के लिए प्रोजेक अधरी लगवाना पड़ेगा ना डियारली दिये हुए है नीचे जो इसकेट प्लेट है वो सिल्वर नहीं है ब्लाग दी गई है कि यहां पर आपको एक कर्टेंग भी मिल जाता है जस्ट फोग्राम के हाउसिंग के बगद नीचे क्लैडिंग मिल जाती है इसके अलावा उ टौती आपको देखने के लिए कहीं पर भी नहीं मेलेगी मेजर मेजर तो एक बार में कोई भी नहीं बता पाएगा कि यह टॉप मॉडल नहीं है अगर आप डियारल और फॉग लंप लगवा लेते हैं उसकेस में साइट से चलोगे तो यहां पर वील कैप साते हैं टायर प पूट स्टेप आपको बाद में कंपणी लगा के देगी सिल्वर इंसर्ट यहां पर नहीं मिलते आपको इसके अलावा एलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओ आर्वी हम देखने के लिए यहां पर मिल जाते हैं इंटीग्रेटर टर्न इंडिकेटर भी दिये हैं फोल्डेब यह भी क्रोम की नहीं मिलती स्टिंग जो डिजाइन है यह पूरा ब्लाक ही दिया हुआ है बट हाँ अगर आप देखोगे तो यहां पर ग्रैब हैंडल भी दिया हुआ है रिक्वेस सेंसर नहीं मिलता बट पीछे भी आपको यह देखें डिस्क ब्रेक्स दिये हुए है चा सबकुछ मिल जाता है जो टॉप मॉडल जैसा ही रहता है पीछे से नहीं बता पहेगा एक बार में कि आपका टॉप मॉडल है इस कॉपी यहां की बैजिंग दी गई है यहां पर कैमरा नहीं मिलता और नया ट्विंपीक लोगों मिल जाता है बोडी कलरी डोल हैंडल यहां पर मिलता है इसके अलाबा नीचे आपको रिवर्श पार्किंग संसरच आरी मिल जाते हैं रिवर्स लेंप मिल जाता है यहां पर प्रोम नीचे नहीं दिया आप अलग से लगवाल होगे डॉप मॉडली लगेगा एक डेटर मिल जाता है यह लेडी वाले आपको टेल लाइ ही है यह तो आपके लग जाएंगे अलो अगर आप अलग से लगवा होगा तो यह एक्स्टीरियर व्यू आफ जड़ फोर महिंद्र स्कॉर्पियों जिस दिन गाड़ी शोरूम पर जाएगी उस दिन में आपको इंटीरियर से भी गाड़ी दिखा दूगा अब यह आप देख प्लास्टिक के टुकड़े का मिलता है कोई भी क्रोम या एडिशनल प्रीमियम मटेरियल के इस्तिमाल उस बैजिंग में नहीं किया है अब मैं आपको कुछ आइडिया देता हूं कि अगर आप यह मॉडल लेते और आप दिल्ली में रहते हैं तो करोल वाग में आपको क्या तो सामने से बिल्कुल जैडिट लगशरी की तरह लगे गाड़ी इसके लाबा कोई भी और कमी नहीं लगती है रेंसेंसिंग वाइपर ओटम मेंटिक हेडलाम का वह चीज तो धका हुआ है उसमें भी कोई दिखकर नहीं साइड में चलोगे तो आपको वील कबर लगवाना पड़ेगा नहीं तो आप चाहो तो इस पर अलॉय वील भी लगवा सकते हो 17 इंच के मैनुल वाले फूटस्टेप तो कंपणी लगा के देगी सिल्वर फिनिश में इसके लाब अगर आप देखोगे तो और वीम जैसे टॉप मॉडल में आते हैं वैसे ही सेम टू सेम है यह पीछे की बात करें सो पीछे सिर्फ एक कमी मिलती है वो क्या है वो है कैमरा इसके अलावा सारी चीज़े सेम है हां एक रिक्वेस्ट अंसर उसमें हैंडल में नहीं मिलता और क्रोम फिनिश नहीं मिलती है थैंक यू सो मच एंड बाबाई